डिप्टी कलेक्टर ने एक पोस्ट साझा की है और इस पोस्ट में उन्होंने जो लिखा है वो हम आपको बताते हैं। डिप्टी कलेक्टर लिखती हैं कि एक घटना से पीड़ित हूँ और मेरा मन विफर गया है। क्या लड़की होना उस पर भी एक संघर्षशुदा, स्वयं की पहचान बनाने की कोशिश करने वाली लड़की होना कोई गुनाह है? क्या आज भी समाज में महिलाओं को बस चटकारा खबरों के रूप में परोसना अपना मेजबानी समझता है? मैं अपने स्कूल के समय में दसवीं और बारहवीं की मेरिट में थी, तब इस रूप में इतनी पहचान नहीं मिली। पीएससी में थर्ड रैंक लाई, तब भी इतनी पहचान नहीं मिली। एक सात आठ साल के घसीटते हुए परिवार के आपसी ताने बाने में फंस जब इस तरह से बदनाम किया गया तो समाज ने मेरे और अपने पराये लोगों ने इसे मेरा तमगा समझ मुझे बस उतरन बना दिया। क्या जानते हैं आप उस सुबह की सच्चाई के बारे में कि एक ओपन माइंडेड लड़की ने ज़रूरत पड़ने पर अपने सीनियर का सहारा लिया, तो एक शकी और सेल्फिश औरत जो अपने पति और बच्चों को तीन महीने से दूर रखकर इस मौके की तलाश कर रही थी कि आपसी पारिवारिक झगड़े में अपने पति को समाज में नीचा दिखाया जा सके, उस उच्च वर्गीय पत्नी ने अपने पति के झगड़े के बीच उसे वो की उपाधि से नवाजा, जिससे कि वो इस घटना के नाम में नमक मिर्च लगाकर स्वयं को परोस सके तथा उसके अहम को शांति मिले। पत्नी हर बार पीड़ित नहीं होती, हर बार पुरुष जल्लाद अय्याश कमीना नहीं होता। यदि कोई महिला कानून के तहत दिए विशेषाधिकार का गलत प्रयोग करती है तो इसमें आपत्ति होनी चाहिए। ज़्यादातर लोगों ने भी बिना सोच समझे विचार किए बिना, police पंचनामा देखे बिना, जिसमें स्पष्ट लिखा है कि वो कमरे के बाहर सामान सहित थी और समय सुबह नौ बजे का था, बस जोमेटो के जैसा खबर डिलीवरी देने का काम किया। उसे भी बढ़कर आम और बुद्धिजीवियों ने अपनी गॉसिप में इस वो को मुद्दे को प्रमुखता के साथ शेयर किया। मैं दुखी इस बात से हूँ कि छत्तीसगढ़ में किसी लड़की ने इस बार नीट या जेईई में टॉप किया है, ये शेयर नहीं हुआ। किस लड़की ने किस टॉप मीडिया ग्रुप या इंडस्ट्री में ज्वाइन किया, ये शेयर नहीं हुआ। किस लड़की ने सबसे ज़्यादा मतों से दूसरे प्रत्याशी को हराया, ये शेयर नहीं हुआ। किसे क्या मेडल मिला, ये शेयर नहीं हुआ। क्या अब भी आम समाज लड़कियों के रेप, छेड़खानी, हत्या, चरित्र और हनन जैसी घटनाओं को चटकारे लेकर सुनना अपना हक समझता है? जिस तरह से ये अनर्गल खबर बड़ा चढ़ाकर viral की गई है, एक आम लड़की के जैसे मुझे शर्म से मर जाना चाहिए। लेकिन मेरा भी परिवार है, मेरी भी जिम्मेदारी है, मेरा भी वजूद है, मेरा भी अतीत है और मेरा भी भविष्य है। मैं सब परिस्थितियों का सामना करूंगी और साहस करूंगी। ये कुछ लाइनें थी जो डिप्टी कलेक्टर ने अपनी पोस्ट में शेयर की हैं। हालांकि मामला कुछ भी रहा हो, लेकिन ये मामला हमें ये सोचने पर मजबूर करता है कि आज भी समाज में उच्च वर्गीय लोगों के बीच भी ऐसी परिस्थितियां फैल रही हैं जो समाज के लिए अच्छा संदेश नहीं देती।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.